इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप खुद को एक स्ट्रॉंग और पावर्फुल पर्सनालिटी कैसे बना सकते हैं खुद को ऐसा कैसे बनाएं जिससे आपका ही दबदबा हर जगा हो अपना माइंडसेट बना लो कि मुझे पावर्फुल बनना है और पावर्फुल बनने के लिए मुझे मेहनत करनी होगी और यही मेहनत मुझे पावर्फुल बनाएगी पावर्फुल बनने से पहले आपको पावर्फुल काम करने होगे दुनिया के लिए नहीं तो एट लिस्ट खुद के लिए आप किसी भी काम के लिए किसी पे भी डिपेंड नहीं हो यही आपकी सबसे बड़ी पावर होगी तो सबसे पहले खुद की जिम्मेदारियां उठाना शुरू करो और आगे बने तो लोगों की भी आपको जिन्दगी में आगे बढ़ने के लिए और कुछ अचीव करने के लिए किसी की भी जरूरत नहीं है आप अकेले ही सब कर सकते हो यह यकीन जब आप लोगों को दिला दोगे तो लोग आपको खुद बखुद पावरफुल समझने लगेंगे एक आदमी अपनी बातों के लिए ही जाना जाता है आप लोगों से कैसे बात करते हैं यही डिफाइन करता है कि आप कौन हैं और कैसे हैं आपका बात करने का तरीका लोगों पे बहुत बड़ा इंपैक्ट डालता है आपकी बाते सुनके लोग आपको जज कर लेते हैं तो ट्राइ करें कि जितना जरूरी हो उतना ही बोलें वरना ना बोलें एक पावरफुल आदमी कभी भी कम बोलता है लेकिन जो बाते वो बोलता है उसका इंपैक्ट बहुत जादा होता है पावरफुल बनने के लिए आपका पावरफुल दिखना भी जरूरी है एक पावरफुल आदमी कभी भी ऐसे पोस्चर में नहीं रहता है जो वीक दिख रहा हो हमेशा आपको confident और energetic पोस्चर में रहना चाहिए आपका उठने बैठने का तरीका, लोगों के बीच रहने का तरीका, बात करने का तरीका बहुत जादा matter करता है आपको पावरफुल बनाने में एक पावरफुल आदमी हमेशा पावरफुल पोस्चर में ही रहता है तो आप भी पावरफुल पोस्टर में रहने की प्रैक्टिस कीजिए समय के साथ ये आदत बन जाएगी पावरफुल बनने के लिए आपका फिजिकली और मेंटली फिट होना बहुत ही जरूरी है आपके अंदर मस्कुलीन एटिटूड होना चाहिए साथ ही साथ आपको अपने दिमाग को भी बूस्ट करना होगा आपका फिजिकल अपियरंस भी क्लीन और क्लियर होना चाहिए किसी भी सिचुएशन को हैंडल करने के लिए आप कितने काबिल हो ये लोगों को समझ में आना चाहिए तो आज से ही खुद को फिजिकली फिट बनाने के लिए एक्सराइज कीजिए, वरक आउट कीजिए, जिम जाईए और मेंटली पावरफुल बनने के लिए बुक्स पढ़िए, कोट्स पढ़िए और जितना जादा सीख सकते हैं उतना जादा सीखने की कोशिश कीजिए discipline ही वो चीज है जो आपको powerful बनाती है आपका discipline लोगों को प्रभावित करता है और तब लोग आपको हलके में नहीं लेते हैं लोग आपकी और आपकी बातों की value करने लगते हैं powerful बनने के लिए आप में किसी का भी भय नहीं होना चाहिए किसी भी situation में ना घबराना अपने आपको cool रखना ही एक powerful इंसान की निशानी होती है तो इसलिए किसी भी मुसीबत में आपको डरना नहीं चाहिए बलकि उस मुसीबत का डट के सामना करना चाहिए ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद